शीला जैन, राजीव जैन, बिट्टु, जोती जैन, भूपेंद्र जैन, रचिल जैन, सुनील जैन, शिल्पा जैन, पंकत जैन, वंदिना जैन, प्रियांश जैन, श्रियांश जैन, प्रियल जैन, अंशित जैन, अविरल जैन, विधी जैन, आर्नव जैन, रिधी जैन, एफ F1U 114-115 पीतंपुरा श्री अरुण जैन, श्रीमती रेखा जैन, DU 28 पीतंपुरा श्री सुरेश चन जैन, श्रीमती शान्ति देवी जैन, श्री संजय जैन, श्रीमती सपना जैन, श्री नरेश जैन, श्रीमती मीनू जैन, नमेत जैन, पारस जैन, DU 97 पीतंपुरा शुरी राजेश जैन चावलवाले, शुरी मती पुष्पा जैन, शुरी अनुद जैन, शुरी मती तमन्ना जैन, शुरी अमन जैन, शुरी मती मेघा जैन, FD29 पीतंपुरा श्रिमती बिर्मा देवी जैन, धर्म पत्नी स्वर्गय श्री लाल चंद जैन, श्री सुनील जैन, श्री मती कुसम जैन, श्री सौरब जैन, श्री मयंक जैन, श्री मती दिव्या जैन, मास्टर विहान जैन, बेबी माईशा जैन, DU-43 पीतंपुरा शुरी हेमचंद जैन परिवार, शुरी प्रदीब जैन, शुरी मती रूमा जैन, शुरी रजत जैन, शुरी मती अइशु जैन, मास्टर रिद्यांश जैन, FU8P पीतंपुरा श्री अनिल कुमार जैन, श्री मती रेखा जैन, श्री कार्थिक जैन, श्री कुणाल जैन, F1U-137 पीतमपुरा श्री संतोष जैन, श्री संजय जैन, श्री मती कविता जैन, कुमारी श्रावी जैन, श्री रजत जैन, DU-49 पीतमपुरा श्री प्रकाश जन्द जैन, श्री मती चंद्रकांता जैन, श्री पंकत जैन, श्री मती नीलम जैन, श्री सुशान्त जैन, श्री दिव्याश जैन, C.U. 76 पीतंपुरा जैस्री ओम नमहा सिदे भ्यहा, जैस्री महा वीराय नमहा, जैस्री परंपराचार गुरुवे नमहा, जैस्री ओमा स्वामी गुरुवे नमहा, जैस्री शान्ति सागर गुरुवे नमहा, जैस्री विंत्यानन्द गुरुवे नमहा, मोक्ष मारगश नेतारं भेतारं कर्म भूब्रतां ग्यातारं बिश्वतत्वानां वन्दे तद गुण लगधै मंगलम भगवान वीरो मंगलम गतमो गणी मंगलम कुंद कुंदार्यो जैने धर्मोस्तु मंगलम तत्वार्शूत परमंगलिक ग्रंथ है आचार कुंद कुंद के पट्टिशिस से आचारी ओमा स्वामी द्वारा यह लिखा गया है यह बिक्रम सताब्दी की प्रथम सताब्दी में अर्थात ईशापूर प्रथम सताब्दी में आज से लगबग दो हजार वर्ष पूर यह महान गरंथ लिखा गया संस्कृत भाशा में गरंथ है जिसकी शेली सूत्रात्मक है आचारी उमाश्वमी भगवन ने दस अध्यायों में तत्वार शूत्र का जो वर्णन है उसमें साथ तत्वों का वर्णन किया है दिखा जाए तो पूरा द्वासांग का जिसमें सार भरा है ऐसा यह तत्वार शूत्र है आप हम सभी लोग प्रितिन इसका वाचना कर रहे हैं अध्यन कर रहे हैं बढ़नन चल रहा है हमने देखा आचार भगवन ने मोक्ष मार की बात प्रारम की थी और रतना तरह को मोक्ष मार कहा सम्यक दर्सन का बढ़नन बहुत सुन्दर चला और सम्यक दर्सन की उत्पत्ती के कारण भी यहां पर पता चला हम लोगों को जो निशरगज और अधिगमज रूप रहा कल एक प्रशने महान भाव का आया था कलाश के उपरांत कि पांच प्रकार की लब्धियां होती है उसमें से तीसरी लब्धी देशना लब्धी है जैसे छोपसम लब्धी विशुद्धी लब्धी देशना लब्धी प्रायोग लब्धी और करण लब्धी जो तीसरी लब्धी है देशना लब्धी बिना देशना लब्धी के अर्थाद बिना उपदेश के शम्यक्त की प्राप्ती नहीं हो शक्ति है ऐसी पांच लब्दी में पांचों लब्दी होना जरूरी है सम्मक दर्सन होने के लिए और आपने कहा था कि निशरगश जो सम्मक दर्सन है वो सुभाव से होता है तो क्या वो निशरगश सम्मक दर्सन क्या कभी पूर में अधिगमस सम्मक दरसन था अर्थात अधिगमस उबदेश उसको मिला था तो ऐसा जरूरी नहीं है अज़ी जरूरी नहीं है तो फिर देशना लब्दी विना निसरगश सम्मक दरसन कैशे हो जाएगा ऐसी बात का प्रश्ण आया था महानुभाव यहाँ पर एक बात हमें समझना है लब्दी सार ग्रंथ हमारा महान ग्रंथ आचार नेमी चंद्वारा रिविर्चित है और उन्होंने वहाँ पर पांच लब्दियों का बहुत शुन्दर बढणन दिया है उसमें वहाँ पर देशना लब्दी का अर्थ करते हुए आचार भगन ने बताया था पांच जो अश्टिकाए हैं सट द्रव्व हैं साथ तत्व हैं और नो पदार थे इनको जानने वाले ऐसे आचार उपाध्या शादू आदी निर्गंत गुरु उनका उपदेश मिलना देशना लब्दी है अथवा एक शब्द और बोला उसमें अथवा इनका सानिध पाना भी देशना लब्दी है जरूरी नहीं है कि उपदेश मिलेगा तो ही देशना मिलेगी और हमको हमारा कल्याण होगा शानिद मिल जाना मात्र ही यह देशना लब्दी का काम बन जाता है कभी-कभी होता है किसी को गुरु समझाते हैं तो समझ में आता है कभी एश्यव ही होता है कि उस जीव का ऐसा उदय आया कि नहीं समझाना पड़ा मात्र गुरु को देखने मात्र से उसको भीतरागता समन्द में आ गई गुरु को देखने मातर से उसे मोक्ष मार्ख समन्द में आ गया तो उससे भी उसे सम्मेक दर्शन की प्राप्ति हो शक्ती है जैसे मैंने आपको बताया था कि गौतम गर्धर स्वामी को उपदेश थोड़ी मिला भगवान महावीर स्वामी तो मौन थे उनके आने के बाद दिविदोनी खिरीना लेकिन उनको तो बिना उपदेश से ही सम्मेक दर्शन की प्राप्ति हो गई तो यह है निशर्ग शम्मेक दर्शन होता है धवला एक महान अपना गरंत है सठखंडगम की टीका लिखी है आचर बीर सेंस्वामी ने और उसमें एक संका की गई है कि आपने कहा निशर्ग सम्मेक दर्शन में जिन्विम दर्शन से भी सम्मेक दर्शन हो जाता है तो क्या मुनिराज के दर्शन से सम्मेक दर्शन नहीं होता है रिद्धी संपन मुनिराज के दर्शन संब्ध दर्शन नहीं होता है तो उन्होंने कहा कि उनसे भी हो जाता है तो फिर आपने यहाँ पर संब्ध दर्शन की उत्पत्ती में यह कारण क्यों नहीं बताया तो उन्होंने कहा कि हमने मुनिराज के दर्शन भी जिन मिम्ब में ही गर्वित कर दिया है जैसे भगवान बोलते नहीं है प्रांट प्रतिष्ठा प्रतिमा पर देखने से सम्मिक्ति प्राप्ति हो जाती है ऐसी मुनिराज भी ना बोलें और उनके सानिद मात्र से भी जीव को शुभाव शे जैसे शुभाव से प्राक्तिक रूप से अकृतिम रूप से उसे शम्मिक की प्राप्ति हो शक्ति है तो इस प्रकार का हमें यह शमाधान सास्त्रों के मताबिक मिलता है इसलिए निसरगश सम्मिक दर्सन बाले को पूर में अधिगमच सम्मिक दर्सन हुआ हो यह जरूरी नहीं है अथवा उन्हें गुरू का उपदेश सानित मिला हो जरूरी नहीं है अनादी मित्यदस्टी असा जीव हो शकता है जिसको आज तक दर्सन न मिला हो और आचानक भगवान तो यही दिख रहे हैं यही गुरु सच्चे लग रहे हैं बस इतने मात्र से उसे क्या होगा विशुद्धी बढ़ेगी दर्शन मोहिनी का उश्का क्या हो जाएगा उप्षम छैच्छे उप्षम जिसका हो रहा है और समय आ रहा है उसका मोक्ष का तो वह जीव जो साथ तत्व का वर्णन पड़ रहे थे आचर भगवन उमास्वमी के सूत्र में जो चौथा नंबर का जो शूत्र था उसमें देखा था साथ तत्वे क्योंकि उन्होंने कहा था तत्वार्थ का सिद्धान करना शम्मिक दर्शन है तो तत्व कौन से थे तो कल साथ तत्वों के नाम अपने सुने थे आज अपन साथ तत्वों के जो सूत्र था उस सूत्र को पुना एक बार देखते हैं और उसकी ब्याख्या करते हुए समझते हैं कि इन सूत्रों का क्या अर्थ है और इन तत्वों का हमारे जीवन में क्या उप्योगता है इस बात को समझते हैं उसक जाए-ब सेए पर दो नीए शूत्रापन ने पहले पड़ा था एक बार पुना देखते हैं जीवा जीवा स्रो बंध संबड संबर नर्जरा और इस प्रकार से संदी तूटी आस्राव तत्वे, बंध तत्वे, सम्वर तत्वे, निर्जरा तत्वे और मोक्ष तत्वे इस प्रकार से यहाँ पर साथ तत्वे यहाँ पर अपने जाने थी और इसके बारे में अपने जीव की परिवासा पढ़ी थी जीवतत और अजीवतत दो बात अपने पढ़ ली थी जीवतत जिसमें चेतना हो जो जानन और देखन जसका सुभाव हो ऐसा ग्यान उपियोग और दर्सन उपियोग जिसका लक्षन हो उसे अपन जीव कहते हैं और जिसमें चेतना नहीं होती है उसे अपन अजीब कहते हैं आज अपन आस्राव, बंद, संबर, निजरा और मोक्ष इसके बारे में देखते हैं और इसकी ब्याख्या करते हैं हमने कल बताया था कि आस्राव के दो भेद हैं बंद के दो भेद हैं, संबर के दो भेद हैं, निजरा के दो भेद हैं अर्थात यहां से जो पांच तत्व हैं, उन पांच तत्वों के दो दो भेद हैं, कौन-कौन से आस्रव में लिए दो भेद, तो द्रब आस्रव और एक भाव आस्रव, द्रब बंध और एक भाव बंध, द्रब संबर और भाव संबर, द्रब नरजरा और भाव नरजरा, द् इस प्रकार से यहां पर दो दो प्रकार से इसके भेद हुए अब अपन इन सब का अर्थ समझने का प्रयाश करते हैं तो यहां पर अपन समझते हैं द्रब्य तत्व और भाव तत्व की जो बात होगी वो कर्मों की अपिक्छा से होगी भाव तत्व की बात होगी वो आत्मा क परिणामों की तरफ से होगी ठीक है ध्यान लखना आपके पास यदि कौपी पैन हो तो आप इसको नोट करते रहना आपको याद रहेगा इश्मरण में रहेगा और इसको लिखते जाना द्रब्य तत्यों की बारे में क्या बता रहा हूँ जो कर्मों की तरफ से व्याख्या होगी उसे आप द्रब्य तत्यों समझना जो आत्मा के परिणामों की तरफ से व्याख्या होगी उसे आप भाव तत्यों समझना और अपनको इनको पांच चीजों में लगाना है आस्रों, बंद, संबर निर्जरा और मोक्ष अब आप देखें यहाँ पर आपको श्लाइट दिख रहे होगी द्रब्य तत्व की यहाँ पर आपको दिख रहा है ना द्रब्य तत्व अब इस द्रब्य तत्व में क्या क्या लिखा हुआ है पहले लिखा है कर्मो क्या लिखा है कर्मो फिर लिखा है आना कर्मो का आना उसके आंगे लिखा है आस्रो कर्मो का आना क्या नाम आस्रो है कर्मो की तरफ से बात हो रही है किसकी बात हो रही है कर्मो की तरफ से कर्मो का आना क्या है ये आस्रो है और फिर कर्मो का आत्मा से संबंद होना ये बंद ह बंद किसे कहा कर्मों का आत्मा के साथ संबंध हो जाना एक में एक हो जाना आत्मा और कर्मों का इसका नाम क्या है बंद सब में करम करम लगाना कर्मों का आना आश्रो कर्मों का संबंध हो जाना आत्मा के साथ बंद है कर्मों का आना रुक जाना अभी आ रहे थे अब कर्म आना रुख गए तो उसका नाम क्या है संवर उसका नाम क्या है संवर और कर्मों का एक देश खिरना थोड़ा थोड़ा करके करम करम से थोड़ा थोड़ा करके कर्मों का आत्मा से बाहर निकलना ये सब क्या हो जाएगा जो बंधे थे वो छूटना और अलग होना उसका नाम क्या है निरजरा क्या है निरजरा तो कर्मों का खिर जाना एक देश निकल जाना उसका नाम क्या है निरजरा और कर्मों का संपून नास हो जाना संपून अभाव हो जाना आत्मा से कर्मों का संपून अभाव हो जाना नाश हो जाना छै हो जाना उसका नाम क्या है मोक्ष तो इस स्लाइड में आपने सारा दिखा द्रब्य तत्त्व लिखा हुआ है कर्मों का आना आस्राव कर्मों का रुक जाना बंद सरी कर्मों का आत्मा से संबंध होना ये बंद कर्मों का रुक जाना संबर कर्मों का एक दे गुरुदेव साथ तत्तों को कि उधारन द्वारा समझा जा सकता है तो किरपा करके हमें उधारन द्वारा समझाईए साथ तत्तों को उधारन के माध्यम से हम समझने का प्रयाश करते हैं और सास्त्रों में भी अनिक जगा उधारन मिलते हैं और आप भी अपने अपने उधा उधारण जो सास्त्रों मिलता है उसकी अपन पहले चर्चा करते है उधारण मिलता है नाव का कि जो नाव है उसे आप क्या समझो अजीव समझ लो ठीक है ना और उसमें बैठने वाला जो जीव है उसे आप कोई विक्ति चलाने वाला जो व्यक्ति है उसे आप जीव समझे, ओ जीव है भी, तो नाव और जीव के उधारन से दें, पहला तत्व क्या हो गया, नाविक, नाविक हो गया जीव, और जो नाव हो गया, वो हो गया, अजीव, ठीक है ना, अब नाव चला रहे हैं, और उसमें छेद हैं, नाव में क्या है छेद है तो छेद के माध्यम से पानी आ रहा है जो पानी आ रहा है वो क्या हुआ आस्रो तो देखो जीब भी वहीं पर है अजीब भी वहीं पर है और कर्मों का आना प्रारम हो गया तो छेद के माध्यम से जो वहां पर जल आ रहा है नाव में उसका नाम है आस्रो क्या है क आने का जो रास्ता है कर्म के आने का जो रास्ता है उसे अपन कहेंगे आस्रो आस्रो मतलब होता है आना ठीक है और धीरे धीरे पानी जो है नाव में भरते जा रहा है तो जो पानी नाव में भर रहा है उसको बोलते हैं अपन बंध क्या कहते हैं बंध आने के द्वार को आस् चाओ और जो कर्मे जो पानी है नाव में भरते जा रहा है तो उसका नाम क्या है बंध है क्या है दो क्या करो जो क्षिद्र है उन छिद्रों को बंध करना कर नारम करो जितने छिदर बंद होते जाएंगे, उतना पानी का बहाव आना बंद हो जाएगा, तो जो छिदर को रोकना, छिदर को बंद करना, इसका नाम जो है, क्या है संवर, क्या है शंवर, संवर में क्या किया, जो कर्म थे, उनका आना रुक गया, तो उसका नाम होता है संवर, ठीक जल है उसको बाहर दोनों हातों से अंजनेल बना करके उसको जल को अपने निकालना प्रारम किया जो नमले भर गया था। तो जो धीरे-धीरे करके निकालेंगे, क्योंकि अपने पास बाल्टी तो थीर नहाने के बाल्टी ले जाना होगा अपन को, तो हाती थे, तो अपने अपने हाती के अंजली बनाई और उसको जल को नाव से निकालना प्रारम किया, तो धीरे-धीरे एक-एक करके, एक-एक करक धीरे धीरे करते करते क्या हुआ नाव से पानी निकल रहा है तो उसे कहते हैं निर जरा क्या कहते हैं कर्मों का जो आत्मा के साथ संबंद था अब वो निकालना प्रारम किया निकलना प्रारम हो गए एक एक दिस तो उसका नाम कहते हैं निर जरा और समस्त पानी समाप्थ हो जाना, समस्त पानी समाप्थ हो जाना, नाओ का उस किनारे में लग जाना, तो क्या हो गया, नाओ उस किनारे लग गई, और आपका नईया पार हो गई, और आप अपनी गंतब्य में पहुँच गई, तो कर्मों का अभाव हो गया, नाओ का भी अभाव हो गया, नाओ तो सरीर था ना तो इस सरीर का भी अभाव हो गया जो कर्म था उसका भी अभाव हो गया और आप अपनी मंजल को पा लिया तो समस्त कर्मों का अभाव अथात कर्मों का छे उसका नाम क्या हो गया मोक्ष तो ये एक द्रिश्टान्थ है, जो बहुत प्रशिद है, ऐसे ही आप अनेक प्रकार के द्रिश्टान्थ बना सकते हैं, जैसे मान लो कि मैं यहाँ पर हूँ, बैठा हूँ, मैं जीव हूँ, और ये जो मंदिर है, ये मंदिर जो है वो अजीव है, ठीक है, आप सब लोग एक एक करके यहाँ पर आ रहे हैं, मंदिर के द्वार से, तो क्या हो रहे हैं, महराज जी के उपदे सुनने आ रहे हैं, भगवान के दर्सन करने आ रहे हैं, तो द्वार से आपका प्रवेश हो रहा है, तो जो प्रवेश हो रहा है, उसका नाम क्या हो गया, आस्रो, और मंदिर में उसका नाम क्या हो गया, बेंद हो गया और आप भी या किलास समपत हो रही है जावाणी का ज्ञान से हो गया नौवार नमोकार्मन्त हो गया आत्वा पूज़ापाट का विशरजन हो गया तो एक एक करके सब लोग क्या कर रहे हैं जाने लगे तो एक-एक करके जो जा रहे हैं उसका नाम क्या है? निर्जरा पूरा मंदर खाली हो गया पूरी सभा खाली हो गई तो क्या हो गया? लो, कितना सद़ल लें? मोक्ष आप सबका क्या हो गया? मोक्ष हो गया भाईया ये दृष्टांत है ठीक है? द्रिष्टान से सिध्धान दिगरित करना है, तो इस प्रकार से आप कितने बना सकते हो, आप सेकुन उधान बना सकते हो, और आप भी चिंतन करके बनाना, जैसे आप गाड़ी में जा रहे हैं, तो गाड़ी चलाने वाला क्या हो गया, जीब, गाड़ी क्या हो गया, अजीब बस में एक एक करके लोग आने लगे तो क्या हो गया आस्राव सीट में सब बैढ़ गए तो क्या हो गया बंध है सब का अपना अपना इस्थान आते गया उतरते गया तो क्या हो गया नेजरा और सारी बस खाली हो गई तो क्या हो गया मोक्ष हो गया कितना सरल है बस का मुक्ष हो गया कि आतमा का मुक्ष हो गया बस का मुक्ष नहीं कराना है अपनी आतमा का मुक्ष कराना है तो आप लोग भी इस परकार से बहुत द्रिश्टांद बनाना द्रिश्टांद बना करके द्राख्टांद सिद्ध करना कहना क्या चाह रहे हैं ठीक करती है तो कर्म रुख जाते हैं और अच्छे भाव करती है तो कर्म की निजरा होने लगती है और बढ़ियां भाव करती है तो आत्मा का मोक्ष हो जाता है तो अपन ने अभी यहां पर द्रब तत्तु के बारे में समझा क्या समझा कर्मों के आने के द्वार को आस्रो कर्मों का आत्मा से संबंध हो जाने का नाम बंद है और कर्मों का रुकन जाना आना रुक जाना संबर और कर्मों का एक देश जढ़ना नश्ठ होना निज्रा और समस्त कर्मों का भाव हो जाना इसका नाम क्या है मोक्ष नमस्तु गुरुदेव यह करम हमारे आश्रव में कब से आ और कब तक चलते रहेंगे किरपया इसकी व्याख्या कीजिए बहुत सुन्दर प्रस्न है और ये अनेक लोगों के मन में प्रस्न आता है कि गुर्देप हमारे जो कर्म हैं कब से आ रहे हैं और कब तक चलेंगे कब इनका अंत होगा तो महानुभा इसके लिए आगम में बहु पर असुद्ध होगी होगी ऐसी मानता जैंदर में नहीं है क्योंकि एक बार आत्मा सुद्ध हो जाने के बाद पुना असुद्ध नहीं होती है एक बार आत्मा शुद्ध बजाने के बाद पुना संसार में नहीं आती है इसलिए अनादी संबन दे चाया अनादी काल से यह जिसका आदी नहीं हुआ अनादी जैसे एक राउंड है शरकल है उसका आदी कहा है आप से पूछा जाए इसका प्रथम इस्थान कहां पर है तो प्रथम इस्थान कहीं मिलेगा नहीं आपको ऐसी चक्र जो अनादी काल से जो जीब और कर्म का चला रहा है सरीर और आत्म का चल चला रहा है वो अनादी से चला रहा है ठीक है ना जैसे बीज और ब्रक्ष का बीज है तो ब्रक्ष है ब्रक्ष है तो बीज है पहले कौन आया बीज आया कि ब्रक्ष आया तो ये कोई आंसर नहीं हो सकता है कि बीज और ब्रक्ष ये अनादी से संबंद है एशी ही कर्म और आ सकता है बीच को जला दो ब्रक्षनी बनेगा तो ये बात है ऐसे कर्म को नश्ट कर दो तो आत्मा जो है पुना पुना संसार में ब्रह्मन नहीं करेगी तो अपन कर्म को रोक सकते हैं अब ये अनंतकाल चले ये ज़रूरी नहीं है हम इसे पुर्शार्थ पुर्वक शाधना त्याक तपश्या पूर्वक सम्यक दर्शन को प्रगट करके सम्यक ज्यान को प्रगट करके सम्यक चारित को प्रगट करके रतनात्रय को प्रगट करके अपनी आत्मा को शुद्ध और विशुद्ध कर सकते हैं और कर्मों के आने को द्वार को रोक शकते हैं हमारे अंदर सकती कर्मों को लाने की है तो कर्मों को रोकने की भी शक्ति हमारे अंदर है तो हम सबी लोग ने अभी तक द्रब तत्व पढ़ा और अपन अब भाव तत्व पढ़ते हैं आपके पास यहाँ सामने स्लाइड आईगी होगी और इसमें भाव तत्व लिखा है भाव तत्मे क्या लिखा है सुभ असुभ भाव और फर नीचे लिखा है सुध भाव ये दो बाते लिखे हुई है ठीके ना तो सुभ असुभ भावों की उत्पत्ती अब भाव तत्मे क्या लेना है आत्मा की तरह से निमित्त की ओर से बात तो हो गई, निमित्त करम था उससे बात हो चुकी, अब उपादान, शक्ती, निजशक्ती, अपनी स्वयम की निजशक्ती, तो सुब असुब भाव किसके हैं, करम के नहीं हैं, जीब के हैं, जीब के सुब असुब भाव हैं, तो सुब असुब भाव क उत्पत्ति को बोलते हैं आश्रव कौन सा आश्रव भाव आश्रव कौन सा आश्रव हो गया वहां द्रब आश्रव था अब यहां कौन सा आश्रव हो गया भाव आश्रव शुब है अशुब है परिणामों के निमेश से होने वाले जीवों के भाव की उत्पत्ति उसको कहते हैं भाव आश्रों सुव असुव का बना रहना ऐसे सुव असुव भाव की उत्पत्ति हुई थी उनका थोड़ा दिर बना रहना उसको बोलते हैं बंद जो परिणाम हुए थे उनका भाव का थोड़ा दिर और बना रहना उससे क्या होता है बंद उसको बोलते हैं भाव उत्पत्ति के बाद ब्रध्धी और ब्रध्धी होना, सुद्ध भावों की और ब्रध्धी होना उसका नाम निर्जरा और पून सुद्ध भावों होना इसका नाम मोक्ष। उसे अपन कहेंगे सुद्ध भावों का बना रहना अपन उसे कहेंगे सुद्ध भाव बंद या असुद्ध भाव बंद इस प्रकार से ये बात हो गई, अब लेते हैं सुद्ध भाव, सुद्ध भाव में क्या है जहां सुद्ध भाव नहीं है, ऐसे सुद्ध भावों की उत संबर ठीक है और ऐसी सुद्ध भावों की ब्रद्धी हो पहले उत्पत्ति हुई प्रणाम में और निर्मलता आने से और ब्रद्धी हुई और उस ब्रद्धी के कारण क्या हुई निर्जरा अब कर्म जो अंदर बैठी हुई हैं वो निकलना प्रारम हो रहे हैं तो उसको कहत हैं मूख्ष है भाव मूख्ष कोंसा मोख्ष कहते हुई वह सहाँ अर्थात उस भावमोक्ष ही फिर हमसा पर्मानेंट शिद्ध वश्द को को प्राप्त करा देता है इस पकार से अपनने द्रव मोक्ष और भाव मोक्ष और भाव मोक्ष की बारे में अपनने पढ़ा शेषब से कल लेंगे सुनीत जैन नीरज जैन विभोर जैन इति जैन सरवांग जैन चारु जैन, गौरव जैन, दर्श जैन अनिकांत जैन, कोकिला जैन, कनिका जैन, गौरव जैन, अर्ग जैन, नितिका जैन, मयूर जैन, पर्व जैन, अधिती जैन, सामवेद तिलका देवी जैन, मनोज जैन, उशा जैन, सुनित जैन, नीरद जैन, अने कांत जैन, कोकिला जैन, राजीव जैन, वंधना जैन, वरुण जैन, पूजा जैन, वानी जैन श्रिमती कमलेश जैन, धर्म पत्नी, स्वर्गिय श्री श्री पाल जैन, परिवाल QU 149C पीतमपुरा दिल्ली श्रिमती आशा जैन, धर्म पत्नी, श्री सुख माल चंद जैन, चावल वाले श्री रवी जैन, श्री मती डिम्पल जैन, श्री अमित जैन, श्री मती मीतु जैन, श्रे जैन, अर्पित जैन, कनिका जैन, आदित्य जैन, FU-71 पीतंपुरा दिल्ली श्रीमती केला जैन, श्री जगदी शुराय जैन, श्रीमती उशा जैन, श्री कुल भूशन जैन, श्रीमती प्रीती जैन, श्री संजे जैन, मुनाल जैन, हाद्विक जैन, साक्षी जैन, DU5, पीतंपुरा, दिल्ली श्री संजे जैन, श्रीमती रचना जैन, श्री सक्षम जैन, श्री उत्करिष्ट जैन, श्री दीपक जैन, श्रीमती स्वाती जैन, उन्नती जैन, आगम जैन, F1U1 पीतमपुरा श्रियाजेकुमार जैन, श्रिमती सुमन जैन, श्रियाभीशेक जैन, श्रिमती दिव्या जैन, मास्टर लविथ जैन, BU101, पीतंपुरा